आज का वीडियो है किस तरह से अपने ही घर पर मुरगी का घर बनाए सबसे पहले रिक्वाइर्मेंट के एकॉर्डिंग स्क्वाइर पाइप को कटिंग कर ले ताके हम लोग स्ट्रक्चर तयार कर ले टोटल स्क्वाइर पाइप के पीस को राइट अंगल और स्प्रिट लेवल की सहाईता से एक साथ जोर करके वेल्डिंग कर दे ताकि एक सेप बन जाए उसके बाद मेजर्मेंट के एकॉर्डिंग एसीपी को कट कर ले एसीपी कट करने समय एयर वेंटिलेटर का ज़रूर ध्यान रखें यहाँ पे मैंने स्क्वाइर पाइप को रस्ट से बचाने के लिए पेंट कर दिया है अब सारे पैनल को स्क्रू की मदद से स्ट्रक्चर में टाइट करना है स्ट्रक्चर तयार होने के बाद यहाँ पे एयर वेंट के लिए हूल किया गया है हूल सौ की मदद से और दूर भी दिया गया है लुक को इंहेंस करने के लिए हम लोगों को स्टिकर का सहायता लेना होगा और फाइनली आप लुक देख सकते हैं यह लुक निखर के आया है इसमें एयर वेंटिलेटर का भी ख्याल रखा गया है इस कूप को टू डो टू इस्टोरी बनाया गया है ताके मुरगी के साथ साथ बत तक भी रह सके और एयर वेंटिलेटर का खास ख्याल रखा गया है दोड का साथ इतना बड़ा रखा गया है कि एक छोटे से चिक से लेकर के एक बड़ा सा हंस इसमें समा जाए अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद